हेलो फ्रेंड्स, मैं गौरव आपका एग्ज़ाम तक यूट्यूब चैनल में हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, इस वीडियो में हम जानेंगे कि जो यूपीएसआई के डीवी के admit card हैं और जो वो लिस्ट है वो आपकी कब तक आएगी। और दोस्तों, ये हम सब कुछ प्रूफ के साथ देखेंगे, जो कि हमारा एक फ्रेंड्स है उसने भर्ती बोर्ड से बात की थी, तो वो रिकॉर्डिंग हम आपको सुनाएंगे। ठीक है फ्रेंड्स, और दोस्तों हम जानेंगे कि आपकी जो रनिंग है वो कब से स्टार्ट हो सकती है। ठीक है फ्रेंड्स, और दोस्तों यदि आप हमारे चैनल पर नए हो तो आपसे रिक्वेस्ट है कि आप चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और यदि वीडियो पसंद आती है तो उसे लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें। ठीक है फ्रेंड्स, दोस्तों जैसा कि आप सभी लोगों को पता है कि यूपीएसआई के जो डीवी हैं, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन है, जो 25 अप्रैल से स्टार्ट होने वाला है, लेकिन आज 22 अप्रैल हो गई है, अभी तक आपके admit card है वो नहीं आए हैं। तो हमने जो भर्ती बोर्ड से बात की थी उसके हेल्पलाइन नंबर पर, तो हम आपको रिकॉर्डिंग भी सुनाएंगे। तो फ्रेंड्स, आपके आज जो admit card हैं वो आपके जारी कर दिए जाएंगे, शायद लिस्ट भी आपकी आज जारी कर दी जाए कि आपका वो डीवी कब है, किस डेट को है, क्योंकि दोस्तों 22 अप्रैल हो गई और जो डीवी के admit card हैं वो तीन दिन पहले से ही आते हैं हमेशा से, और आज से तीन दिन ही बचे हैं आपके उसके डीवी के लिए। तो फ्रेंड्स, हम आपको बता देते हैं कि जो डीवी के admit card है या कोई नोटिस वगैरह भर्ती बोर्ड का आता है वो मैक्सिमम तीन से चार बजे समथिंग आता है, या फिर रात को आठ साढ़े आठ बजे समथिंग आता है। और दोस्तों आपके आठ नौ बजे तक आज admit card और लिस्ट वगैरह सब कुछ आ जाएगा, या मतलब आज ही आपका admit card और लिस्ट वगैरह सब कुछ आ जाएगा। बात कहने की यह है, इसलिए आपको पैनिक होने की ज़रूरत बिल्कुल भी है नहीं फ्रेंड्स। ये तो रही आपकी ये सूचना। ठीक है फ्रेंड्स, और दोस्तों अब हमारे बहुत कैंडिडेट्स पूछ रहे थे कि भाई रनिंग अब कब से हो सकती है, तो भाई हम आपको बता दें यूपी पुलिस में या यूपी में जैसे कोई भी भर्ती होती है पुलिस की होती है, या पहले 2016 वाली हमने देखी है, इसमें डीवी के बाद रनिंग के लिए बिल्कुल भी समय नहीं देते हैं। एक दो दिन बाद ही जो रनिंग है, जैसे डीवी कंप्लीट होते हैं एक दो दिन बाद ही रनिंग स्टार्ट हो जाती है। ठीक है फ्रेंड्स, और दोस्तों हम आपको बता दें आपकी जो रनिंग है दस मई से एक दो दिन ऊपर नीचे स्टार्ट हो जाएगी। आप 10 मई मान के चलो कि आपकी जो रनिंग है वो 10 मई से स्टार्ट हो जाएगी। और दोस्तों जो रनिंग के लिए नोट नोटिस है वो छब्बीस से सत्ताईस तारीख को आपका जो नोटिस है वो निश्चिंत आ जाएगा कि आपकी रनिंग कब से स्टार्ट है। ठीक है फ्रेंड्स, दोस्तों सबसे पहले जो स्वतंत्र सेनानी है उनके लिए वो, वो होगा डीवी, फिर उसके बाद फिर एक्स सर्विसमैन वगैरह, फिर महिलाओं के लिए, फिर एससी के लिए, एसटी के लिए, फिर ओबीसी के लिए, फिर जनरल और ईडब्ल्यूएस के लिए। ठीक है फ्रेंड्स, दोस्तों जैसे ही आपके डीवी की लिस्ट आती है या आपके डीवी की डेट आती है तो हम आपको निश्चिंत ये बता देंगे कि आपका जो मार्क्स है normlization के normlization होने के पश्चात कितना बन रहा है। ये हमारा एक पर्सनल अनुभव है, इसलिए फ्रेंड्स हम एक वीडियो लेकर आएंगे कि जिनका जो फाइनल सिलेक्शन है एकदम श्योर रहेगा कि भाई इतनी मतलब जिस डेट को इनका डीवी है उनका सिलेक्शन श्योर है। दोस्तों जो डीवी होता है यूपी पुलिस के अंदर वो मार्क्स के अकॉर्डिंग होता है, ये बात हम कई बार प्रूफ कर चुके हैं, इसमें भी हमारा पर्सनल अनुभव है। ठीक है फ्रेंड्स, इसलिए आप धैर्य बना कर रखिए, डीवी से भी बहुत ज़्यादा अहम जानकारी हमको मिलती है। ठीक है दोस्तों, ठीक है फ्रेंड्स, इसलिए आपके जो admit card है वो जल्द आने वाले हैं। और दोस्तों, और जैसे आपके डीवी में कितने जो कैंडिडेट्स हैं वो मतलब कि नॉट क्वालिफाइड होते हैं, हाइट में कितने निकलते हैं और डॉक्यूमेंट में कितने इनवैलिड होते हैं, जो ये सारा डाटा है आपका डीवी का प्लस में running का, ये सारा हम अपने यूट्यूब चैनल पर एकदम उपलब्ध कराएंगे। इसलिए फ्रेंड्स आपसे रिक्वेस्ट है आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना। यूपीएसआई में आपको इसके लिए बहुत ज़्यादा हेल्प मिलने वाली है। ठीक है फ्रेंड्स, और फ्रेंड्स चलिए दोस्तों अब आपको हम सुना देते हैं रिकॉर्डिंग जिसमें हमारे कैंडिडेट्स है उसने बात करी है उनसे भर्ती बोर्ड से। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए आपको एक मिनट में रिकॉर्डिंग निकालता हूँ। दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट है कि आप इस रिकॉर्डिंग को ईयरफोन लगा के सुनना, क्योंकि दोस्तों सीमित संसाधन होने के बावजूद हमारे पास इतना सिस्टम है नहीं कि इसको मतलब कि आप सुन सको अच्छी प्रकार से, लेकिन आप ईयरफोन लगा के सुनोगे तो आपको निश्चिंत है बिल्कुल एकदम क्लियरली सुनाई देगी, क्योंकि दोस्तों हम ईयरफोन से जो वीडियो है उसको शूट करते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, ईयरफोन लगा लेना। और स्टार्टिंग में थोड़ी वो लाइन बिजी बताता है, क्योंकि भर्ती बोर्ड वाले तब भी फ़ोन करते हो ऐसा ही होता है, इसलिए आप धैर्य बनाकर लास्ट तक इस जो रिकॉर्डिंग है इसको सुनना, आपको सब कुछ एकदम समझ में आ जाएगा। और दोस्तों ये आज की रिकॉर्डिंग है। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए दोस्तों रिकॉर्डिंग को करता हूँ शुरू, आप भी अपना ईयरफोन लगा लेना। ठीक है फ्रेंड्स।
में आपका स्वागत है।
This route is busy. Please try again later. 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 This route is busy. Please try again later.
नमस्कार सर, यूपी पुलिस भर्ती बोर्ड।
हेलो।
जी सर बताएं, आवाज़ आ रही है आपकी?
सर ये अ, जो रिज़ल्ट आया था यूपीएसआई का उसमें ये लिखा हुआ था कि ट्वेंटी फिफ्थ से dvpst स्टार्ट हो जाएगी, उसके admit cards नहीं आए हैं अब तक, वो कब तक आएगा, कुछ उम्मीद है क्या?
जी। सर आज लिस्ट सर आज लिस्ट अपलोड हो जाएगी admit card की, निश्चिंत रहें।
अच्छा आज आ जाएगा।
जी जी, आज लिस्ट अपलोड हो जाएगी, किसका कब है वो पता चल जाएगा आपको, ठीक है?
सर वो एक्चुअली वो रिजर्वेशन करवाना था ना, इसलिए सर थोड़ी चिंता थी, इसलिए फ़ोन किया मैंने।
इवनिंग का वेट। बिल्कुल बिल्कुल सर, आज लिस्ट आ जाएगी, निश्चिंत रहें।
Thank you sir.
Okay sir, call करने के लिए धन्यवाद, आपका दिन शुभ हो।
तो फ्रेंड्स, जैसा कि आपने सुना कि सर ने बताया है कि जो आज लिस्ट है वो डीवी की आपकी आ जाएगी, या admit card आपके आ जाएंगे। ठीक है फ्रेंड्स, ऐसा होता है इसमें आपको मैं बता दूं, admit card आप सभी लोगों के नहीं आएंगे, जिसके जैसे कि किसी का 25 को डीवी है तो उसके admit card 22 को आएंगे, जिसका 26 है उसको उसके 23 को आएंगे, जिसको 27 का है उसके 24 को आएंगे। तीन दिन पहले इनके डीवी के admit card आते हैं, लेकिन एक लिस्ट ज़रूर आ जाती है जिसमें आपको यह पता लग जाता है कि आपका जो डीवी है इतनी डेट को है और कहाँ पर है, ये सारी डिटेल आपको मिल जाती है एक उसके अंदर पीडीएफ फाइल के अंदर पीडीएफ फाइल आती है। ठीक है फ्रेंड्स, इसलिए आप निश्चिंत रहें, आज आपकी जो डीवी की लिस्ट है वो आने वाली है और admit card जिनका 25 को रहेगा उनका आज admit card होने वाले हैं। आप निश्चिंत रहें इस चीज़ से, बिल्कुल ठीक है फ्रेंड्स। फ्रेंड्स, यदि आपका कोई डाउट रहता है, जैसे दोस्तों मैंने यूपीएसआई जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन है इसके लिए वीडियो इसलिए नहीं बनाई क्योंकि फ्रेंड्स काफ़ी वीडियो यूट्यूब के अंदर हैं, काफ़ी हैं, अंकित सर भी बना चुके हैं, तो मेरे को नहीं लगता आपको कोई डाउट बचा होगा। प्लस में यार इतना समय हमारे पास भी नहीं रहता कि हम वैसे ही बेवजह की वीडियो बनाते रहें। ठीक है फ्रेंड्स, और यदि फिर भी आपका कोई डाउट रहता है डॉक्यूमेंट डीवी को लेके, कोई ऐसा डॉक्यूमेंट हो जिसको लेकर आपको शक हो, तो आप हमारे कमेंट बॉक्स में डालिए, या फिर हम भी अपनी जो यूपीएसआई की डीवी की है वो भी वीडियो बनाएं, वो आप हमको भी इसमें कमेंट में अवश्य बताएं। ठीक है फ्रेंड्स, और फ्रेंड्स इस वीडियो में इतना ही रखते हैं। और रनिंग आपकी दस मई से है, रनिंग आप सुबह शाम डेली करिए और आप जो धूप होती है इसमें भागने की थोड़ी प्रैक्टिस करिए, क्योंकि कोई कुछ नहीं पता ये लोग कब रनिंग करा दे। हालांकि दोस्तों मैं आपको बता दूं, अभी जेल वार्डर की जो भर्ती हुई थी पिछले साल, उसमें ऐसा हुआ था, इन लोगों ने ग्यारह बारह बारह बजे इन लोगों ने रनिंग कराई थी, जिसमें साठ साठ पैंसठ पैंसठ सत्तर सत्तर परसेंट डिसक्वालीफाइड हुए थे। तो उसमें एक जो कैंडिडेट था उसकी शायद डेथ हो गई थी और कुछ लोग हॉस्पिटल में एडमिट हो गए थे। तो उसके बावजूद जो बोर्ड था उसने नियम बनाया था कि भाई दस बजे के बाद किसी भी कैंडिडेट्स की रनिंग ना कराई जाए, दस बजे के बाद सुबह और शाम को चार बजे से पहले किसी की भी रनिंग ना कराई जाए। तो वो नियम उस समय उस भर्ती के लिए बना दिया था। और दोस्तों उसके बाद अब भर्ती कोई हुई नहीं पुलिस की, तो अब हम ये नहीं कह सकते कि भर्ती बोर्ड उसी नियम को लागू रखेगा या फिर इसमें भी ऐसे ही बनाएगा। हालांकि दोस्तों दस बजे के बाद और चार बजे से पहले रनिंग नहीं होनी चाहिए, नियम भर्ती बोर्ड बना चुका था। ये अगर नोटिस आपको चाहिए तो मैं आपको दिखा दूंगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये नियम उन्होंने बनाया था, ऐसा ही नियम हो, बेवजह किसी को यार धूप में परेशान करना ठीक नहीं है। तो यही है दोस्तों, और यही है यार उनका सिस्टम। शुरू शुरू में जब रनिंग कराते हैं ना सुबह सुबह में, वो दो तीन घंटे में तो उनका सिस्टम भी चालू होता है, बहुत बेकार व्यवस्था होती है रनिंग की तो। लेकिन बाद में जैसे ही भर्ती बोर्ड का नोटिस आया था उसके बावजूद एकदम सब कुछ सुधर गया था। तो उम्मीद है वही नियम अब बरकरार होगा। तो यही है दोस्तों, इस वीडियो में हम इतना ही रखते हैं। और दोस्तों यदि वीडियो पसंद आती है तो इसे लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें। दोस्तों यदि आप हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ना चाहते हो तो नीचे मैं कमेंट में लिंक पिन कर दूंगा, वहां से क्लिक करके आप हमारे टेलीग्राम चैनल पर जुड़ सकते हो। क्योंकि दोस्तों कोई भी अपडेट होती है हम सबसे पहले अपने टेलीग्राम चैनल पर ही डालते हैं, उसके बावजूद हम वीडियो बनाते हैं। ठीक है दोस्तों, ये ये दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, और पल पल की खबर जानने के लिए हमारे जो एग्ज़ाम तक यूट्यूब चैनल है इसको अवश्य सब्सक्राइब करिए। ठीक है फ्रेंड्स, और यदि वीडियो पसंद आती है उसे लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ ज़रूर क्या शेयर करें। ठीक है दोस्तों, उत्तर प्रदेश पुलिस आपकी सेवा में सदैव तत्पर। जय हिंद।